गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जियो के इंटरनेट से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, जियो का इंटरनेट स्पीड काफ़ी ज़्यादा आपको स्लो चलता है, तो इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट वॉच कर लेना because मैं इस मंथ की बेस्ट एपीएन सेटिंग आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा और साथ में एपीएन सेटिंग के साथ साथ एक चीज़ और भी बताऊंगा जिससे आपका नेट हंड्रेड परसेंट फास्ट चलेगा और आप मुझे कमेंट कर कर जाएंगे हंड्रेड परसेंट कि भाई बहुत ही अच्छी ट्रिक आपने बताई है। तो इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए ही वॉच करना, क्योंकि काफ़ी बंदे ऐसे होते हैं वीडियो को तो देख लेते हैं बट स्किप कर करके देखते हैं तो वो अच्छे से सेटिंग नहीं कर पाते। तो बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक कंप्लीट वॉच करना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस करना। So without wasting any more time let's get started. तो गाइस जियो के एपीएन सेटिंग करने के लिए सिंपल से आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। एंड गाइस जैसे ही मोबाइल की सेटिंग को ओपन करते हैं इधर पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है कनेक्शंस का, या फिर आप सर्च कर सकते हैं अपने फ़ोन पर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही क्लिक करते हैं इधर पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है मोबाइल नेटवर्क्स का, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही क्लिक करते हैं तो एक्सेस पॉइंट नेम्स का एक ऑप्शन देखने को मिलता है आपके फ़ोन पर, इस पर क्लिक कर देना है। एंड गाइस जैसे ही क्लिक करते हैं इधर पर आपको सबसे पहले तो थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही थ्री डॉट्स पर आप क्लिक करते हैं तो रीसेट टू डिफॉल्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है एंड रीसेट आपको कर देना है। इससे ये होगा कि जो भी आपकी ओल्ड सेटिंग होगी वो क्लियर हो जाएगी। एंड सिंपल से इस पर आपको ऐड के बटन पर क्लिक करना है, जैसे कि राइट साइड पर ऊपर साइड पर ऐड का बटन देखने को मिला है, इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो इधर पर आपको नेम्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, सबसे फर्स्ट वाला, इस पर नेम्स पर आपको क्लिक करना है। इधर पर आपको कैपिटल का जे रहेगा और आई ओ आपको स्मॉल में लिखना है। इधर पर फोर जी लिखना है, जिस एरिया पर फाइव जी आ गया तो फाइव जी भी लिख सकते हैं। एंड इधर पर फोर जी लिखकर आप ओके पर क्लिक कर सकते हैं। एंड एपीएन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एपीएन के ऑप्शन पर आपको डालना है Jio net speed, Jio net speed आपको एपीएन के ऑप्शन पर डाल देना है। एंड जैसे ही डाल देते हैं प्रॉक्सी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको आपको not set रखने देना है। पोर्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर भी आपको कुछ नहीं करना। यूज़र नेम का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, यूज़र नेम पर आपको डालना है Jio dot speed dot four G, Jio speed dot four G. इधर पर आपको सभी स्मॉल लेटर में लिखने हैं और साथ में आप जिस भी मंथ की सेटिंग कर रहे हैं उस मंथ का भी नेम आप डाल सकते हैं। जैसे फरवरी चल रही है तो अपने फरवरी का मंथ डाल सकते हैं, जो भी आपका मंथ चला है तो मंथ भी डाल सकते हैं। एंड इसके बाद ओके पर आपको क्लिक कर देना है। पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको आपको not set रखने देना है। सर्वर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, इधर पर आपको डालना है W W W dot Google dot com, सभी स्मॉल लेटर में रहेंगे। ओके पर क्लिक करना है। एम एम एस सी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको आपको not set रखने देना है। एम एम एस प्रॉक्सी का ऑप्शन भी आपको कुछ नहीं करना। एम एम एस पोर्ट और M C C M N C को आपको कुछ नहीं करना, ये एरिया बाय कोड सेलेक्ट रहते हैं। इधर पर आपको ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। पेप एंड चैप के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, पी ए पी और सी एच ए पी के ऑप्शन पर।
एंड सिंपल से आपको एपीएन टाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसमें आपको स्मॉल लेटर में डिफॉल्ट सर्च कर देना है। एंड सिंपल से इधर पर आपको ओके कर देना है। एंड एपीएन प्रोटोकॉल का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। I P V four I P V six पर आपको सिलेक्ट कर देना है। And A P N roaming protocol का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। I P V four I P V six पर सिलेक्ट कर देना है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बियरर, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड इधर पर आपको सभी को टिक कर देना है, फर्स्ट वाले को अनटिक कर कर, और जितने भी आपको देखने को मिला है सभी को आपको इधर पर टिक कर देना है। अपने एरिया बाई जो भी नेटवर्क पर कनेक्टिविटी होगी वो इधर पर कैच कर लेगी और साथ में आपका जो इंटरनेट का स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट चलेगा। तो सभी को क्लिक कर देना है एंड ओके पर आपको क्लिक कर देना है। एंड इधर पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है थ्री डॉट्स का राइट साइड पर ऊपर साइड पर, इस पर क्लिक करके सेव पर आपको क्लिक कर देना है। और जो भी आपने न्यू सेटिंग सेलेक्ट करी है उसको आपको सिलेक्ट कर देना है। एंड जैसे ही सिलेक्ट करते हैं फिर इसके बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। एंड रीस्टार्ट करने के बाद आपको अपने इंटरनेट की स्पीड को चेक करना है। काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट की स्पीड इंक्रीज हो गई है। बट और साथ में गाइस एक प्रो टिप्स मैं आपको बता रहा हूँ, उससे हंड्रेड वन परसेंट आपकी जो इंटरनेट की स्पीड है वो इंक्रीज होने ही वाली है। इसके लिए सिंपल से आपको किसी अदर नंबर पर, अपने ही अदर नंबर पर कॉल कर लेना है। जैसे कि लाइक आप वन नाइन एट पर भी कॉल कर कर आप अपने इंटरनेट की स्पीड को चेक कर सकते हैं। अभी जस्ट आप वन नाइन एट पर कॉल करिए इस सेटिंग को करने के बाद, और साथ में अपने नेट को यूज़ करिए और उसी सिम से आप कॉल करिए जिससे आप नेट चला रहे हैं। एंड इसके बाद आप अपने नेट की स्पीड को चेक करिए, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अगर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं इंटरनेट की स्पीड से तो अपने किसी भी भाई के फ़ोन पर आप अपने किसी सेकेंडरी फ़ोन पर कॉल कर कर रख दीजिए और इंटरनेट को मस्त तरीके से आप यूज करिए। हंड्रेड वन परसेंट आपको इंटरनेट की स्पीड काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। सो गाइज आज की इस वीडियो में कुछ इतनी इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी। सो गाइज वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस करना। Thanks for watching guys.